delhi सरकार की एक योजना जिसकी चर्चा पूरे हिंदुस्तान में कुछ वर्षों से रही, उस योजना का नाम है फरिश्ते स्कीम, farishte dilli ke, जिसमें अगर किसी भी आदमी का एक्सीडेंट delhi के अंदर होता है, चाहे वो कहीं का भी निवासी हो, अगर delhi की सड़क पे उसका कोई एक्सीडेंट होता है, दुर्घटना होती है, तो उसको किसी भी नज़दीकी प्राइवेट या सरकारी अस्पताल में ले जाया जा सकता है और उसका जो भी इलाज है उसका सारा खर्चा delhi सरकार देती है। ये एक बहुत बड़ी स्कीम थी जिसकी सराहना सब जगह की गई, मगर आपको ये जान के हैरानी होगी कि करीब पिछले एक साल से ये स्कीम ठप पड़ी है। स्कीम को कार्यान्वित करने का तरीका ये रहता है कि जब भी कोई दुर्घटना होती है, delhi सरकार की ये स्कीम है कि कोई भी आदमी ये पुण्य का काम करे कि उसको, मरीज को उठा के नज़दीकी प्राइवेट अस्पताल में भर्ती करा दे, और जो आदमी ऐसे मरीज को अस्पताल तक ले जाता है उसको कहा जाता है delhi के फरिश्ते, और उसको 2000 रुपए की एक सम्मान राशि भी दी जाती है। और प्राइवेट अस्पतालों को कहा जाता है कि आप इनका पूरा इलाज कीजिए, इस इलाज पे जितना भी खर्चा आएगा वो पैसा दी एक सरकारी रेट पे delhi सरकार प्राइवेट अस्पताल को देगी। हालांकि जो सरकारी रेट हैं वो प्राइवेट अस्पतालों के रेट से कम होते हैं, मगर उसके बावजूद भी प्राइवेट अस्पताल इसके अंदर बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे थे। और जब ये स्कीम 15 जनवरी 2018 में लॉन्च की गई, उसके बाद से करीब 23,000 लोगों का इलाज, या कह सकते हैं कि उनकी जान माल की, उनकी जान की, उनकी शरीर की रक्षा जो है इस स्कीम के अंदर हुई। मगर एक षड्यंत्र के तहत, एक तय स्कीम के तहत इस पूरी की पूरी फरिश्ते योजना को ठप करने का काम पिछले डेढ़ साल से किया जा रहा है। अब मैं सिलसिलेवार ढंग से बताता हूं क्या किया जा रहा है। प्राइवेट अस्पताल के अंदर किसी गरीब आदमी का इलाज होगा, किसी दुर्घटनाग्रस्त आदमी का इलाज होगा, प्राइवेट अस्पताल उसका इलाज कर देगा, उसकी जान बचा लेगा। चाहे न्यूरो सर्जरी हो या कोई और बड़ी सर्जरी हो, उनका इलाज किया जाएगा। और प्राइवेट अस्पताल सोचेगा कि इसका पैसा दिल्ली सरकार से मिल जाएगा। मगर एक तय स्कीम के तहत, एक तय योजना के तहत उन प्राइवेट अस्पतालों का पैसा एक साल से ज्यादा से पेमेंट नहीं किया गया और कुछ अस्पतालों का तो जुलाई 2022 से पेमेंट रोका हुआ है। आईएएस अधिकारी डॉक्टर एसबी दीपक कुमार और एक दूसरी महिला डॉक्टर डॉक्टर नूतन मुंडेजा, मैं नहीं समझता कि इस, इसके लिए कितनी बड़ा, बड़ी सजा मिलनी चाहिए। पता नहीं कितने लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अपने परिवारों के सदस्य खो दिए होंगे और इनको इसमें क्या सुख की प्राप्ति हो रही है कि किसी गरीब का इलाज ना हो पाए, Arvind Kejriwal की बदनामी हो जाए किसी तरीके से, इसलिए बिल रोक लो, बिल रोक लोगे तो स्कीम रुक जाएगी, स्कीम रुक जाएगी तो इलाज रुक जाएंगे, इलाज रुक जाएंगे तो Arvind Kejriwal की बदनामी होनी शुरू हो जाएगी। इस उद्देश्य से काम करने वाले अफसरों के साथ मैं तो व्यक्तिगत तौर पे चाहूंगा कि बहुत बड़ी सजा मिले। ये तो बहुत ही घटिया कृत्य है, मगर क्योंकि अफसरशाही की अपनी सीमाएं हैं तो मैंने ये चिट्ठी जो है Arvind Kejriwal जी को, मुख्यमंत्री जी को लिखी है और कहा है कि इन दोनों अफसरों को तुरंत जो है बर्खास्त किया जाए, इनको सस्पेंड किया जाए। आमतौर पे तो इसके लिए बहुत बड़ी सजाएं होनी चाहिए, मगर मैंने ये चिट्ठी मुख्यमंत्री जी को लिखी है और मैं आशा करता हूं कि मुख्यमंत्री जी इसको जो है संबंधित प्लेटफॉर्म के ऊपर रखेंगे, उठाएंगे और इसके अंदर जो है सख्त से सख्त जो है सजा इनको जो है अफसरों को दी जाए।